आज हम लोग देखेंगे interserver hosting का डिटेल्ड रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और यहाँ पर मैं हेल्प करता हूँ आप लोगों को एक बेटर सॉफ्टवेयर परचेजिंग डिसीजन लेने के लिए। होस्टिंग एक ऐसा टॉपिक है जो कि मैंने बहुत ज़्यादा डिस्कस किया है इस चैनल पे। अलग-अलग होस्टिंग के हमने रिव्यूज़ करे हैं, काफ़ी सारी होस्टिंग्स हमने टेस्ट करी है एंड interserver एक ऐसी होस्टिंग है जिसकी मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी कि आप इसका रिव्यू करो। एंड रिसेंटली जब इसमें ऑफर था तो मैंने इसको परचेज भी किया था, उसका वीडियो आप लोगों को आई बटन पर मिल जाएगा। तो मैं इसे पिछले दो महीने से लेके टेस्ट कर रहा हूँ एंड उस टेस्ट के बेसिस पे आज का हम रिजल्ट निकालने वाले हैं। तो without any further ado let's get started. So यहाँ पे जो मैंने प्लान लिया है वो है स्टैंडर्ड वेब होस्टिंग का। ये डॉलर फाइव पर मंथ का मिलता है। एंड जो यहाँ पे मेरी वेबसाइट है, ये रही मेरी वेबसाइट। मैं ओशियन डब्ल्यू पी थीम का यूज़ करता हूँ अपने हर टेस्ट के लिए फ़िलहाल के लिए। तो यहाँ पर ये वाली मेरी वेबसाइट है, इस पर मैंने अपने सारे टेस्ट रन करे हैं। ये होस्टेड है interserver के ऊपर, K P test hosting four dot X Y Z पे करेंटली है। अब अगर मैं इसके इंटरफेस की बात करूँ तो जैसे ही आप लोग लॉगिन करेंगे इस टाइप का आपको इंटरफेस दिखेगा। फिर यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँगा तो ये इसके पैनल पे चला जाएगा एंड इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे आप लोग सी पैनल पे जा सकते हैं और इनवॉइस हिस्ट्री वगैरह देख सकते हैं। एंड इसका जो इंटरफेस है टू बी फ्रैंक बहुत ही ज़्यादा पुराना है, अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। It is one of the ugliest interface that I have ever seen in a web hosting. और ये रहा हमारा पुराना दुलारा C panel. Server response time की बात करूं तो यूएस के अराउंड मुझे काफ़ी अच्छा Server Response Time देखने को मिला है। और यहाँ पे जो सर्वर्स हैं इनके इंडिया में नहीं है, एशिया में नहीं है, तो मैंने यूएस के सर्वर्स ही यूज़ करे हैं। तो यूएस में अच्छा है और बाकी सिंगापुर, बैंगलोर में यहाँ पे Server Response Time अच्छा नहीं है। स्पीड की बात करूँ तो स्पीड मुझे यहाँ पे डिसेंट मिली है, ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छी है या फिर बहुत ख़राब है, एक न्यूट्रल स्पीड देखने को मिली है। It can get the job done. जो मुझे यहाँ पे टेंशन की बात लगी है वो है T T F B, time to first byte, जो कि यहाँ पे मुझे मिला है 1.3 सेकेंड का। ये थोड़ा ज़्यादा है, कम हो सकता था। अब अगर यहाँ पे मैं Cache Manager की बात करूँ तो यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट में Cache Manager यूज़ किया है। ये लाइट स्पीड सर्वर्स पे रहती है, तो यहाँ पर मैंने लाइट स्पीड Cache Manager का यूज़ किया है। ये आप लोगों को खुद डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आता है। एंड यहाँ पर आपको मेम कैश का भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन ये आपको अगेन खुद इनेबल करना पड़ेगा। पीएचपी सेटिंग्स में जाके इसको 7.4 करना पड़ेगा एंड then वहाँ से मेम कैश को इनेबल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कैशिंग फंक्शनैलिटी दी है, लेकिन कोई इजी स्टेप्स नहीं है, थोड़ा टेक्निकल हो जाता है, थोड़ा आपको अंदर जा करके इन सारी चीज़ों को इनेबल करना पड़ेगा या फिर इनके सपोर्ट स्टाफ से पूछना पड़ेगा। अब अगर मैं इसके Uptime की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिली है। मैं इसको ट्रेस कर रहा हूँ सेवन जुलाई से लेकर के दो महीने से ऊपर यहाँ पे मुझे हो चुके हैं। तो downtime यहाँ पे मुझे कंटिन्यूसली देखने को मिला है, पाँच मिनट, पाँच मिनट, सात मिनट्स, और फिर कंटिन्यूसली यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा downtime है, कभी 18 मिनट का भी है, कभी 23 मिनट तक का भी है।
और आधे घंटे तक का भी downtime यहाँ पे मुझे देखने को मिला है, आधा घंटा, 18 मिनट, 28 मिनट्स। तो ये बहुत ज़्यादा downtime है एक शेयर्ड होस्टिंग के लिए। अब यहाँ पर मैंने बेटर Uptime का भी यूज़ किया है, जो कि हर 30 सेकंड में मेरी वेबसाइट का downtime देखता है कि वेबसाइट अप है कि डाउन है। तो इसके रिजल्ट के हिसाब से पिछले दो दिनों में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे downtime हुआ है। दो दिन पहले 41 मिनट्स के लिए यहाँ पर डाउन गई थी, उसके पहले 3 मिनट, पिछले 24 घंटे में 3, 4, 4, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे downtime मुझे देखने को मिला है। 5 दिन पहले 38 मिनट्स के लिए डाउन गई थी, फिर 6 दिन पहले 33 minutes, 22 minutes, 20 minutes, 18 minutes, 8 minute, 18 minute. तो भाई यहाँ पर downtime तो बहुत ज़्यादा है, इतना downtime शेयर्ड होस्टिंग के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अब अगर यहाँ पर मैं इसके load test की बात करूँ तो load test में भी इसने बहुत ही बेकार परफॉर्म किया है। One of the worst performance that I have ever seen in a shared hosting. In fact यहाँ पे लाइट स्पीड सर्वर्स है, लाइट स्पीड कैशे का प्लगइन का भी यूज़ किया है मैंने, उसके बाद भी मुझे इतनी बेकार यहाँ पे परफॉर्मेंस मिल रही है। 406 रिक्वेस्ट करी, उसमें से 350 रिक्वेस्ट मेरी फेल हो गई। इतनी बेकार परफॉर्मेंस मुझे आज तक नहीं मिली है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ये रियल टाइम यूजर्स नहीं ले पा रहा है। अगर यहाँ पे 5-10 यूजर्स भी मेरे रियल टाइम आ जाते हैं तो भी ये वेबसाइट यहाँ पे एरर थ्रो कर रही है। और जब मैंने इस वेबसाइट को विजिट करके देखा तो यहाँ पे मुझे वो बता रही थी error in establishing database connection. तो लोड बिल्कुल भी हैंडल नहीं कर पा रही है, रियल टाइम यूजर्स है यहाँ पे बिल्कुल भी हैंडल नहीं कर पा रहे हैं इसके जो स्पेशली स्टैंडर्ड वेब होस्टिंग वाले सर्वर्स हैं, और मेरे सर्वर तो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं। डेटा सेंटर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको सिर्फ यूएस में मिलते हैं। यूएस में 1 2 3 4 डेटा सेंटर्स हैं। इंडिया, एशिया, यूके, यूरोप में कोई डेटा सेंटर अवेलेबल नहीं है। Backups की बात करूँ तो यहाँ पर आपको जेट बैकअप के थ्रू बैकअप सिस्टम मिलता है, जो कि अच्छा नहीं है। ये ऑफ सर्वर नहीं है, मतलब जो आपने शेयर्ड होस्टिंग ली है बैकअप भी वहीं पर ही सेव होते हैं। तो अगर कोई वायरस वगैरह आ गया तो बैकअप भी जाएंगे और आपकी वेबसाइट भी जाएगी, तो बैकअप लेने का मतलब ही क्या है। एंड यहाँ पे अगर मैं ऑटोमेटेड Backups की बात करूँ तो सिर्फ वो वीकली है, हफ्ते में एक बार वो ऑटोमेटिकली बैकअप लेगा। Restoration की बात करूँ तो आप लोग वन क्लिक यहाँ पे रिस्टोर कर पाओगे, लेकिन ओवरऑल अगर बताऊँ तो इनका बैकअप सिस्टम मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया है। Inode Count की बात करूँ तो स्टैंडर्ड होस्टिंग में आपको 4 लाख की Inode Count मिलती है, जो कि शेयर्ड होस्टिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छी Inode Count है। Customer support की बात करूं तो 24/7 लाइव चैट सपोर्ट है यहाँ पर, लेकिन जो इनका रिस्पॉन्स था वो टाइमली नहीं था। वो जल्दी से अटेंड कर लेते हैं, मुझे 10 मिनट में वहाँ से पहला रिप्लाई आ जाता है, लेकिन जैसे जैसे मैं क्वेश्चंस पूछता हूँ they were clueless about my questions कि ये बंदा क्या पूछ रहा है। वो पहले कहीं और से रिसर्च करके आते थे and then copy paste answer करके मुझे बता देते थे, एंड जो उनके आंसर्स थे वो भी सेटिस्फैक्टरी नहीं थे और वो भी आंसर देने के लिए बहुत टाइम ले रहे थे। मेरे को बार बार क्वेश्चन मार्क लगा लगा के पूछना पड़ रहा था कि बता दो बता दो। तो मेरे एक्सपीरियंस में यहाँ पे जो रिस्पॉन्स था वो काफ़ी स्लो था, टाइमली नहीं था, एंड सपोर्ट यहाँ पे डेफिनेटली इम्प्रूव किया जा सकता है। Domains की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों को कोई भी फ्री डोमेन नहीं मिलेगा, आप लोगों को टेम्परेरी डोमेन मिलेगा, लेकिन आप लोग खुद उसे एक्टिवेट नहीं कर सकते हो। आप लोगों को कस्टमर केयर सपोर्ट से कांटेक्ट करना पड़ेगा, उनको बोलना पड़ेगा कि हमें टेम्परेरी डोमेन नेम दो, फिर उनको समझाना पड़ेगा कि टेम्प्रेरी डोमेन नेम मतलब हमें प्रीव्यू यूआरएल चाहिए कि मैं बिना वेबसाइट को शिफ्ट करे एक यूआरएल से देख सकूँ। उसके बाद वो लोग इस चीज़ को यहाँ पे प्रोवाइड करवा देंगे। अब यहाँ पर अगर मैं इनके प्लान्स की बात करूँ तो पहले यहाँ पर सिर्फ एक डॉलर फाइव का प्लान हुआ करता था कि डॉलर पाँच दे दो और आपको वेब होस्टिंग शेयर्ड होस्टिंग मिल जाएगी। अब इन्होंने रिसेंटली यहाँ पे दो और प्लान्स अपने ले आए हैं, डॉलर टेन का भी ले आए हैं और डॉलर ट्वेंटी का भी ले आए हैं। ऑब्वियसली तीनों में परफॉर्मेंस के डिफरेंस होंगे। जो मेरा फिलहाल का प्लान है वो है डॉलर फाइव वाला। जब मैंने परचेज़ किया था तब सिर्फ डॉलर फाइव ही आता था। ये दो नए प्लान्स रिसेंटली लाए गए हैं। अब इसको परचेज कैसे करना है वो अगेन आपको मेरे पहले वाले वीडियो में मिल जाएगा, उसके बारे में मैंने डिटेल में वहाँ पे बात करी है। Payment Options की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग इंटरनेशनल क्रेडिट या डेबिट कार्ड का यूज़ कर सकते हैं और पेपाल भी है। रिटर्न की बात करूँ तो थर्टी डे रिटर्न पॉलिसी है, तो ये एक अच्छी बात है, आप लोग इसे टेस्ट कर सकते हैं। एसएसएल की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को अनलिमिटेड एसएसएल मिलता है फॉर फ्री अपनी वेबसाइट्स के लिए जो आप लोग होस्ट करोगे यहाँ पर। सीडीएन की बात करूँ तो इनका कोई खुद का सीडीएन नहीं है, क्लाउडफ्लेयर सीडीएन ये लोग देते हैं। स्टेजिंग की बात करूँ तो सॉफ्टाक्यूलस ऐप के थ्रू यहाँ पर आप लोग स्टेजिंग कर पाओगे। माइग्रेशन की बात करूँ तो ये लोग फ्री माइग्रेशन देते हैं, लेकिन सिर्फ C panel to C panel ही देते हैं। मतलब अगर किसी और यूज़र इंटरफेस पे हो आप लोग तो इनकी सर्विस ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहेगी। जैसे कि साइट ग्राउंड पे हो, होस्टिंगर पे हो, क्लाउडबेस पे हो, इनका खुद का एक अलग यूज़र इंटरफेस है, ये लोग सी पैनल नहीं यूज़ करते हैं। तो अगर आप लोग इन सारी होस्टिंग्स पर हो तो फिर आप लोगों को प्रॉब्लम आएगी इसकी फ्री माइग्रेशन सर्विस का यूज़ करते समय। लेकिन अगर आप लोग कहीं सी पैनल वाली होस्टिंग पर हो, जैसे कि ए टू, जैसे कि बिग रॉक, तो आप लोग यहाँ पे इजीली इनकी फ्री माइग्रेशन सर्विस का यूज़ कर सकते हो। सॉफ्टवेयर की बात करो तो पी एच पी 7.4 है, जो कि एक अच्छी बात है। पाइथन, नोड जे एस, पर्ल का यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा। लार्वल का सपोर्ट मुझे नहीं देखने को मिला है, तो डेवलपर के लिए भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है ये। साइट बिल्डर की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोगों को साइट पैड साइट बिल्डर मिलता है, जो कि एक काफ़ी अच्छा साइट बिल्डर है शेयर्ड होस्टिंग के लिए। यही सेम आप लोगों को केमी क्लाउड में भी देखने को मिलता है और इसके लिए आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा पे करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ये आपकी शेयर्ड होस्टिंग में ही इंक्लूड होके आता है। And it is one of the best site builder out there for shared hosting. इसमें थीम कलेक्शन भी अच्छा है, एडिटिंग के ऑप्शंस भी अच्छे हैं, तो साइट बिल्डर में यहाँ पर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इनफैक्ट अगर आप लोगों को सिर्फ साइट बिल्डर के लिए चाहिए तो आप लोग केमी क्लाउड वाला रिव्यू देख सकते हैं मेरा आई बटन के ऊपर। तो अब बात करते हैं हम लोग इसके प्रोज और कॉन्स की। लेकिन अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा। It really helps me and motivates me a lot कि मैं इस तरह के अनबायस्ड वीडियोस कर पाऊँ। तो जो इसका सबसे पहला प्रो है वो है इसका मंथली प्लान, कि आपको एकदम से साल या तीन साल की पेमेंट नहीं करनी है, आप लोग एक महीने के लिए डॉलर फाइव भी दे सकते हो। अगला जो इसका प्रो है वो है इसका site builder. Site pad site builder यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। अब अगर मैं इसके कॉन्स पे आता हूँ तो यहाँ पे तीन बहुत मेजर कॉन्स मिलते हैं। पहला है downtime को लेकर के, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे downtime देखने को मिला है। load test यहाँ पे बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे।
काफ़ी कम ये रियल टाइम यूज़र्स को हैंडल कर पाएगी ये वाली शेयर्ड होस्टिंग। और जो इसका इंटरफेस है वो ऐसा लगता है कि 2007 की वेबसाइट से आया है, काफ़ी अगली है, काफ़ी पुराना है, काफ़ी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है यहाँ पर। Now let's talk about the bottom line. To be frank, मैं ये किसी को भी ये वाली होस्टिंग रिकमेंड नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि जो तीन मेन चीज़ें होती है एक होस्टिंग में वो इसमें है ही नहीं। पहली है यहाँ पर लोड को लेकर के कि रियल टाइम यूज़र्स को हैंडल ही नहीं कर पा रही है। फिर यहाँ पर है डाउन टाइम को लेकर के, वेबसाइट जब खुलेगी ही नहीं तो मतलब क्या आपको वेबसाइट बनाने का। और इंटरफेस तो इसका बेकार है ही, एंड customer support भी यहाँ पे कुछ अच्छा मुझे नहीं लगा है। तो मैं ये वाली होस्टिंग आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूँगा। इंस्टेड अगर आप लोगों को चाहिए ही चाहिए यूएस वाली कोई होस्टिंग तो ब्लू होस्ट पे चले जाओ, वो इससे काफ़ी बेटर है। मैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं ब्लू होस्ट को इतना अच्छा बोलूँगा, लेकिन ये होस्टिंग देखने के बाद मैं ये कह रहा हूँ कि ब्लू होस्ट डॉट कॉम इससे काफ़ी बेटर है। और भी अच्छी होस्टिंग्स है वो आप लोगों को मेरे टॉप टेन होस्टिंग वाले वीडियो में मिल जाएगी आई बटन के ऊपर। अब एक सिनेरियो है जहाँ पे ये होस्टिंग काम में आ सकती है, वो उन लोगों के लिए जिनको एक दो महीने के लिए ही अपनी वेबसाइट चाहिए। मान लो एक दो मैरिज वेबसाइट्स है या फिर उनके कॉलेज के प्रोजेक्ट्स हैं, तो फिर आप लोग ये वाली होस्टिंग की तरफ देख सकते हो। इनका मंथली प्लान आता है डॉलर फाइव का, तो आपको सिर्फ अपलोड करके दिखाना है एक दो महीने के लिए, तो आप लोग इस होस्टिंग का यूज़ कर सकते हो। बाकी interserver डॉट नेट से आप लोग जितनी दूर रह सको उतना अच्छा है। So that will be all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, and I will see you guys in the next one. Good bye.